बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to lifestyle with Kiran. आज हम बनाते हैं chicken vegetable macaronis. Chicken vegetable macaronis बनाने के लिए सबसे पहले हम मैक्रोनीस को बॉईल करते हैं। इसके लिए हम एक बड़े पैन में पानी को बॉईल करते हैं। एक खाने का चम्मच नमक और दो खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल शामिल करते हैं। अब हम चिकन को काट लेते हैं। हम चिकन को क्यूब्स में काट रहे हैं। दो दरमियाने साइज़ के आलूओं को ज़रदा रंग डालकर बॉईल कर लिया है। दो दरमियाने साइज़ की शिमला मिर्चों को क्यूब्स में काट लिया है। एक प्याली मटर है और एक गाजर को भी क्यूब्स में काट लिया है। आप अपनी मनपसंद सब्ज़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा किलो चिकन क्यूब्स में काट लिया है। इसके साथ साथ हमें soya sauce, vinegar and chilli sauce four four tablespoon add करना है। Soya sauce, vinegar and chilli sauce के चार चार खाने के चम्मच शामिल करेंगे। मैक्रोनीज हमारी बॉयल हो चुकी हैं। अब हम इसको एक स्ट्रेनर में निकालते हैं। यहाँ आप दो खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल शामिल करें ताकि ये आपस में ना चिपकें। अब आप पैन में चार खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल लें। इसमें कटा हुआ चिकन और अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर फ्राई करें। आप चाहें तो लहसुन अदरक का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकती हैं। गोल्डन ब्राउन होने पर एक चाय का चम्मच नमक और डेढ़ चाय का चम्मच काली मिर्च शामिल करें। मटर डालकर तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करें। शिमला मिर्च और गाजर डालकर दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे।
यहाँ आप Chili Sauce और Soya Sauce ऐड कर दें। यहाँ आप Chili Sauce और Soya Sauce ऐड कर दें। अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब बॉईल की हुई मैक्रोनीज शामिल कर लें। अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। जो आलू हमने बॉईल किए थे वो हम बिल्कुल लास्ट में शामिल कर रहे हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं। अब आप सिरका शामिल करेंगी और अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसको सर्व करेंगी। वीडियो को लाइक करना मत भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।